रेवाड़ी के धाड़ा इलाके में बदमाशों के हौसले बुलंद है और जिसका जीता जागता उदाहरण दो ऐसी वीडियो हैं जिसमें तीन बदमाश लाठी डंडे से एक युवक को बेरहमी से पीट रहे हैं और दूसरी वीडियो में एक युवती को जमीन पर गिराकर गालियां देते हुए पीटा जा रहा है। तस्वीर हैरान करने वाली है, लेकिन तस्वीरें बयां कर रही है कि बदमाश किस कदर बेखौफ घूम रहे हैं। 21 जनवरी को ये वारदात हुई थी, लेकिन पुलिस ने अभी तक केवल केस दर्ज किया है, जबकि बदमाश अभी खुलेआम घूम रहे हैं। दरअसल वायरल वीडियो को एक जगह की ही मानकर देखा जा रहा था, लेकिन ये दोनों वीडियो है तो धारडा की ही और हमलावर भी वही तीनों युवक है। लेकिन युवक को सोहना रोड हनुमान मंदिर के पास बेरहमी से पीटा गया और लड़की को बस स्टैंड के पास पीटा गया। जानकारी के मुताबिक धारडा निवासी युवती अपने मामा की लड़की के साथ घर से बाजार के लिए निकली थी, तभी बस स्टैंड के पास एक युवक ने युवती के साथ अश्लील हरकतें की। जब युवती ने विरोध किया तो आरोपी युवक ने युवती के साथ मारपीट की और मारपीट का वीडियो बना वीडियो वायरल करने की धमकी देते हुए फरार हो गई। जिस मामले में युवती ने सेक्टर छः थाने में शिकायत दर्ज कराई है और पुलिस ने छेड़छाड़, मारपीट और जान से मारने की धमकी की धाराओं के तहत केस दर्ज किया है। वहीं दूसरी वीडियो में जिस युवक को लाठी डंडों से पीटा जा रहा है वो वीडियो हनुमान मंदिर के पास की है, जहां पुरानी रंजिश के चलते उन्हीं तीनों आरोपियों ने हरिपाल नाम के युवक की बेरहमी से पिटाई की। पुलिस का कहना है कि हरिपाल की शिकायत पर उसी दिन यानी 21 जनवरी को ही केस दर्ज कर लिया गया था, जबकि युवती की शिकायत रविवार को मिली है। दोनों ही मामलों में केस दर्ज कर पुलिस की टीमें आरोपियों की धरपकड़ के लिए लगी हुई है। लेकिन धारडा कस्बे में हुई ये वारदात पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़ा करती है।
वीडियो कल वायरल होके संज्ञान में आई, जिस संबंध में छेड़छाड़ की धाराओं के साथ व मारपीट की धाराओं के साथ सेक्टर छः पुलिस स्टेशन में अभियोग अंकित किया गया है। ये मामला था, लड़की किसी अपने निजी काम के लिए घर से और बीकानेर के पास आई थी। जो ये सुनील नाम का लड़का है, इसने रिलेशन बनाने के लिए लड़की के ऊपर दबाव डाला। जो लड़की ने उससे मना किया, वह धमकाया, तो इन्होंने अपने दो साथियों को और बुलाकर लड़की के साथ मारपीट की।
बेरहमी से मारपीट की जा रही है सरेआम जो है।
बिल्कुल सरेआम बे मारपीट मारपीट की जा रही है। इस संबंध में विभिन्न धाराओं के तहत छेड़छाड़, मारपिटाई, धमकी का मुकदमा दर्ज सेक्टर छः थाने में किया जा चुका है। तफ्तीश जारी है और लगातार सीआईए धारूहेड़ा के साथ मिलकर रेड की जा रही है। बहुत जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
इन्हीं लड़कों ने हरिपाल युवक को भी एक मारा है, उसका भी वीडियो वायरल हो रहा है।
उसका वीडियो वायरल हो रखा है। ये 21 तारीख की घटना है, हनुमान मंदिर के पास हरिपाल और इन तीन अक्यूज्ड का पहले भी एक मुकदमा मारपीट का धारूहेड़ा थाने में अंकित है और इनकी पुरानी रंजिश के तहत ये मामला चलता आ रहा है। इसके तहत इन्होंने मारपीट की और विभिन्न धाराओं के तहत मारपीट का मुकदमा 21 तारीख को ही दर्ज कर लिया गया था और तफ्तीश जारी है, रेड की जा रही है, सीआईए की टीम भी है साथ और बहुत जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
ये जो पिटने वाले युवक युवती है, दोनों अलग अलग जगह पे है, क्या इनका आपस में कोई संबंध है?
इनका आपस में कोई संबंध नहीं है, अलग अलग जगह की घटना है। जो लड़की वाली घटना है वो सेक्टर छः एरिया के अंडर आती है और जो लड़के वाली घटना है ये धारूहेड़ा थाने के अंडर आती है।
लेकिन आरोपी एक ही है।
आरोपी सेम है।
कब तक गिरफ्तारी की कहें इसमें क्या गिरफ्तारी?
बहुत जल्दी इनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
तो क्या तीन लड़के हैं, इनका बैकग्राउंड जो असामाजिक तत्व ये बदमाश टाइप है?
हाँ, ये क्रिमिनल टाइप के हैं, पहले भी इनके कई अभियोग थाना में दर्ज हैं।
इसके अलावा एक और वीडियो थोड़ी देर पहले हम बता रहे थे कि सोशल मीडिया पे है कि वाल्मीकि मोहल्ले में मारपीट हो रही है एक लड़के के साथ में रात के अंधेरे में।
तो वो भी सेक्टर छः वाल्मीकि मोहल्ला सेक्टर छः थाने के अंडर आता है। अभी ये चीज़ संज्ञान में नहीं आई है, इसको भी संज्ञान में लेके जल्द कार्रवाई की जाएगी।